नमस्कार किसान साथियों, कैसे हैं आप सभी? आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे कि धान में BPH की समस्या का किस तरह से कंट्रोल करें और जो भी सीड ब्लाइट लगता है उसको कैसे रोकें या फिर किसी भी तरह की फंगस लग रही है उसको किस तरह से रोकें। तो सबसे ज़्यादा किसान की यही समस्या रहती है कि लगभग पंद्रह बीस परसेंट धान निकलने पे बाद में इस तरह से, ये आप देख पा रहे होंगे, बालियाँ कुछ सफ़ेद पड़ रही हैं, कुछ ये देखो इस तरह से, ये ये समस्या काफ़ी देखने को मिल रही है। क्या होता है, जब हमारा धान निकलने को होता है, लगभग पंद्रह बीस परसेंट निकल आता है, फिर ये समस्या काफ़ी देखने को मिलती है। इस तरह से बालियाँ सूखने लगती हैं कुछ। इसका मेन रीज़न ये रहता है कि या तो इसमें सीड ब्लाइट है या फिर रस चूसक है या फिर आ, कई भी समस्या हो सकती है जिसकी वजह से ये सब देखने को मिलता है। तो इसी के बारे में पूरी डिटेल से चर्चा करेंगे। तो आप लोगों से कहना चाहते हैं कि प्लीज़ अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। क्या होता है, जब ये मिल्किंग स्टेज होती है इस टाइप से, ये ये भी मिल्किंग स्टेज चल रही है, इसमें अभी दाना नहीं पड़ा है, हमारा धान निकल आया है पूरा, इसमें मिल्किंग स्टेज है, अभी दाना पड़ेगा। तो इसमें ये बहुत ही क्रिटिकल स्टेज होती है, इसमें बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है कि अगर ध्यान नहीं रखेंगे तो पंद्रह बीस परसेंट नुकसान हो ही जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें रस चूसक वगैरह लग रहा है, उसको किस तरह से कंट्रोल करना है, या फिर सीड ब्लाइट लग रहा है तो इस तरह मतलब कैसे करके इसको कंट्रोल करना है। तो कुछ दवाइयों के नाम बताएंगे हम, जो आप नोट कर लीजिए। जैसे टेक्निकल भी बताएंगे और नाम भी बता देंगे जो हमें मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो सके। तो आप नोट कर लें, यूपीएल कंपनी एक दवा आती है लांसर गोल्ड करके, इसका टेक्निकल है एसीफेट, फिफ्टी परसेंट होता है और इसमें इमीडा होता है, इमीडिया होता है one point eight S P. ये यूपीएल कंपनी का है। ये क्या करता है, ये सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है। इसमें जैसे हो गया लीफ फोल्डर हो गया या स्टेम बोरर हो गया या प्लांट हॉपर हो गया, तो इनको सबको ये कंट्रोल कर देगा। क्योंकि अभी इस टाइम पे रस चूसक की बीमारी अगर लग गई इसमें किसी कारणवश तो ग्रोथ जाहिर सी बात है कि कम हो जाएगी, तो इसलिए इसका स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि हमारे किसान भाइयों के लिए चमक, धान में चमक भी चाहिए है अच्छा, जिससे मार्केट में अच्छा रेट मिले। ये लाल, ये इस तरह से धान बढ़ रहे हैं कुछ, ये बालियाँ इस तरह से हो रही हैं इसकी, ये आप देख पा रहे हैं। तो उसके लिए भी दवाई बता देंगे, सिंजेंटा कंपनी की आती है टिल्ट नाम से, ये फंजीसाइड, सिस्टमिक फंजीसाइड ये दवाई है। इसके अगर टेक्निकल की बात की जाए तो इसमें प्रोफिकोनाजोल होता है पच्चीस परसेंट ई सी, ये किस चीज़ को रोकता है? जैसे कि हो गया लीफ स्पॉट हो गए मतलब पत्ती में धब्बे वगैरह हो गए, या सीड ब्लाइट हो गई, या फिर लीफ रस्ट जिसको बोलते हैं, रस चूसक, जैसे पत्ती को चूसने वाला जो होता है, लीफ रस्ट। मतलब रस्ट मतलब एक गंधक टाइप सी होती है। और एक क्या होता है, स्टेम रस्ट। स्टेम रस्ट का जो उसकी जड़ को चूसता है। इन सभी को जैसे इन सभी रोग की अगर रोकथाम करनी है तो उसके लिए टिल्ट की स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें करनाल बंट भी आता है। धान में इस टाइम पे करनाल बंट बहुत लगता है, उसके लिए टिल्ट बहुत ही अच्छा काम करती है। तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि इस टाइम पे बहुत ही अच्छे से अपनी फ़सल का ध्यान रखें। तो एक बार बात कर लेते हैं अपने डोज के बारे में। अगर U P L Lancer gold की बात की जाए तो 300 से 400 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से दवाई डालनी है। एक बार फिर से आप नोट कर लीजिए, लांसर गोल्ड नाम से आती है जो एसीफेट 50 परसेंट और अमीडा क्लोराइड 1.8 एच पी इसको 300 से 400 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से डालना है। और जो टिल्ट आती है सिंजेंटा कंपनी की फंजीसाइड, अगर इसकी डोज की बात की जाए तो 250 एम एल पर एकड़ के हिसाब से इसको दोनों को मिला के स्प्रे कर देने से क्या होता है, जितनी भी समस्या है वो सब ख़त्म हो जाएँगी, हमारे धान में अच्छी चमक आएगी। तो अगर यही सब करने के बाद में किसी कारणवश अगर कुछ समस्या आपको लग रही है तो इसको फिर से दोबारा से हल्की मात्रा में करके स्प्रे कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।